क्वेश्चन में क्या कह रहा है? क्वेश्चन में कह रहा है what must be added to this so that result is exactly divisible by this ठीक है? तो अब आप क्या करो, मैं आपको एक बात बताता हूँ, ध्यान सुनो, देखो, मान लो मैंने आपसे कहा कि फाइव में हम क्या ऐड करें, फाइव में हम, देखो फाइव में हम क्या ऐड करें कि ये टू से डिवाइड हो जाए तो आप क्या करोगे बताओ? टू टू जा फोर करोगे, फिर वन बचेगा। अब पता है आप क्या करोगे, पता है इसका साइन चेंज कर दो, वन का साइन चेंज करके बोलो कि माइनस वन ऐड करेंगे। सुनो मेरी बात सुनो, तो फाइव में अगर हम क्या ऐड कर दें, माइनस वन ऐड कर दें, तो आंसर कितना आएगा, five plus minus minus one four आएगा, जो कि टू से डिविजिबल है। चेक कर लो, सही बात है कि नहीं? तो बस यही काम यहाँ पर भी कर दो आप, ठीक। अब पता है कुछ बच्चे सोच रहे हैं फाइव में अगर हम वन ऐड कर दें तो सिक्स आ जाएगा, वो भी टू से डिवाइड होगा। नहीं नहीं नहीं, आप ऐसा मत सोचो। जैसे कि मान लीजिए हमने आपको सवाल दिया कि इलेवन में हम ऐसा क्या ऐड करें कि थ्री से डिवाइड हो जाए, तो थ्री थ्री जा नाइन और आंसर टू आ जाएगा, तो टू का साइन चेंज कर दो, टू का साइन चेंज करके माइनस टू करो, तो इलेवन में हम क्या ऐड करेंगे, माइनस टू ऐड करेंगे, तभी तो नाइन आएगा, और नाइन थ्री से डिवाइड हो जाता है। चेक कर लो। मतलब हमें क्या करना है, उसने कहा कि इस पॉलिनोमियल में ऐसा क्या ऐड करें कि ये इससे डिवाइड हो जाए, तो भाई इस पॉलिनोमियल को इससे डिवाइड लगा दो पहले, जो रिमाइंडर आएगा उसका साइन बदल दो, ठीक। तो आइए दिखाता हूं मैं आपको। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, x cube minus three x square minus twelve x plus nineteen, ठीक। इसको आप डिवाइड लगाओगे किससे, x square plus x minus six से लगाइए डिवाइड, तो क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर। तो एक्स क्यूब को पहले एक्स स्क्वायर से डिवाइड लगाना सिखाया है, ये इससे कट जाएगा तो कितना आएगा, एक्स आएगा। तो क्वेश्चन में कितना आ जाएगा यहाँ पे, एक्स। अब एक्स को मल्टीप्लाई करोगे किससे, इस पूरे से, ठीक, तो कितना आ जाएगा, x into x square plus x minus six, तो कितना होगा, x into x square x cube plus x into x x square minus six x. अब लिख दो यहाँ पर, तो एक्स क्यूब के नीचे एक्स क्यूब आ जाएगा, ठीक, और प्लस एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर प्लस एक्स स्क्वायर और माइनस सिक्स एक्स, करेक्ट। अब यहाँ साइन आएगा माइनस, यहाँ आएगा माइनस और यहाँ आ जाएगा प्लस, ठीक। अब देखिए यहां से क्या होगा, कट जाएगा, और यहां पे ध्यान दें माइनस थ्री और minus x square, minus minus plus sign लगेगा माइनस का, माइनस फोर एक्स स्क्वायर।
और यहाँ पर माइनस ट्वेल्व और प्लस सिक्स तो माइनस सिक्स एक्स और प्लस नाइनटीन। अब यहाँ पर माइनस फोर एक्स स्क्वायर को हम डिवाइड लगाएँगे किससे? एक्स स्क्वायर से। तो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, आंसर कितना आ जाएगा? माइनस फोर, तो यहाँ आ जाएगा माइनस फोर और माइनस फोर को मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे से, यानी कि minus four into x square plus x minus six, तो क्या आ जाएगा? Minus four into x square minus four x square और minus plus minus minus four x minus minus plus four plus twenty four आ जाएगा। ठीक, तो आ जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर और माइनस फोर एक्स और प्लस ट्वेंटी फोर। अब माइनस करिए, माइनस करोगे तो साइन चेंज होगा, ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा। ठीक है, ये यहाँ से कैंसिल हो जाएगा। ठीक, और इसके बाद ये माइनस सिक्स और प्लस माइनस सिक्स और प्लस, तो यहाँ से माइनस टू एक्स आ जाएगा और यहाँ से प्लस माइनस माइनस साइन लगेगा माइनस का, तो ये माइनस फाइव आ जाएगा। चेक कर लीजिए। ठीक, अब तो डिवाइड होगा नहीं क्योंकि यहाँ की डिग्री कितनी हो गई बताइए, यहाँ की डिग्री कितनी हो गई वन और यहाँ की हो गई टू। तो अब रिमाइंडर कितना आ रहा है, ये रिमाइंडर है, रिमाइंडर का साइन चेंज कर दीजिए। सो रिमाइंडर कितना आ रहा है, minus of two x minus five, है ना। तो ये रिमाइंडर, इसका साइन चेंज कर दीजिए, इसको हमें ऐड करना है, तो रिक्वायर्ड आंसर क्या हो जाएगा, साइन चेंज करने का मतलब minus two x minus five के आगे हम क्या करेंगे, माइनस लगा देंगे। भाई ये जो आंसर आया था इसका साइन चेंज कर दो, माइनस लगा दो तो माइनस अंदर जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो प्लस का टू एक्स और प्लस का फाइव, तो टू एक्स प्लस फाइव को हमें क्या करना पड़ेगा, टू एक्स प्लस फाइव को हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। ठीक, अब जिसका भी क्वेश्चन था, किसका क्वेश्चन था, जिसका क्वेश्चन है वो बच्चा ही नहीं है। यस, बिल्कुल सही आंसर है। ओके, बिल्कुल सही आंसर है। इस तरीके से हम इसको हैंडल करेंगे।